दरोनिदेग जी, मैं आप से ये पूछना चाहूंगा, कि आपने कभी शोचा था कि आप प्रधानमंत्री बनेंगे? कभी आपने सोचा था? और सोचा भी था, तो कौन से साल में, कौन सी उमर में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूंगा? कभी ऐसा विशार नहीं है और सामाने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है शायद जो बन जाते हों सब के जीवन में ऐसा होगा मैं नहीं मानता हूँ कि हैने कोई एक तिम फैमिली ही उसी प्रकार से बेक्ग्राउंड वाली हो और किसी के मन में इच्छा जगती हो तो बहुत स्वाभा विखे मेरा जो फैमिली बेक्ग्राउंड है उसमें तो आगर मुझे कहीं अच्छी सी नोकरी की भी मिल गई होती है तो शायद मेरी मां अडोस-पडोस के लोगों को गुड़ खिला देती है कि चलो बेटे को वहां नोकरी में गई है कि उससे जादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा गाउं के बार कुछ देखा नहीं सा यह तो यक्सी यात्रा चल पड़ी और देश मुझे लेता चला गया तो जिम्मेवारी आती गई बहुत ही मतलब नाचुरली रहा है इसमें वैसे मुझे मेरी दृष्टी से मेरे वेक्ति के जीवन के दृष्टी से अननेचरल लग रहा है क्योंकि मेरा बैक्राउंड, मेरी दुनिया आज की जु राजनीती का तौर तरी गया उसमें यह सब सेरे हो रहा है कि देश मिजे इतना प्यार कैसे करता है और इतना सारा क्यों मिजे देता रहता है